या शब्द का हिंदी और इंग्लिश में meaning समझेंगे इस वीडियो में। या या का इंग्लिश में meaning होता है यूज्ड फॉर एक्सप्रेसिंग एग्रीमेंट और अफर्मेशन। हिंदी में meaning है हाँ, जहाँ पे हाँ कहना हो या हाँ वर्ड को दर्शाने के लिए यूज होता है या। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। Are you coming coming to the party? Yeah definitely. क्या आप पार्टी में आ रहे हैं? हाँ, निश्चित रूप से। तो यहाँ पे या का मतलब है हाँ, डेफिनेटली मीन्स निश्चित रूप से। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.